संसद में आविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान राहुल गांधी के फ्लाइंकेस पर बवाल मचा हुआ है सतपक्ष से जुड़ी 22 महिला सांसदों ने इस मामले में लोकसभा स्पीकर ओंबरला से शिकायत की है कि इन 22 महिला सांसदों में शामिल हेमा मालिनी ने एक बयान में कह दिया कि उन्होंने नहीं देखा कि राहुल गांधी ने फ्लाइंकेस दिया है खरीब दो दर्जिन महिला सांसदों ने लोकसभा स्पीकर ओंबरला को इसके आधिकारिक शिकायत भेजी बीजेपी सांसद हमा मालिनी से सदन से बाहर आते वक्त जब राहुल गांधी के फ्लाइंकेस वाली घटना को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि वह कॉंग्रेस सांसद राहुल गांधी के इस इशारे को नहीं देख पाई बता जा रहा है कि राहुल गांधी अवश्वास प्रस्ताओं पर अपना भाशर देने के बाद लोगसभापरी सरसे बाहर जा रहे थे इस दोरहां उनके हाथ से कुछ फाईले नीचे गिर गे जब वह उन्हें उठाने के लिए नीचे जुके तो कुछ बाजबास सांसदों ने उनकी ओर देखकर हसना शुरू कर दिया इस पर रहुल गानी ने उनकी ओर देखकर फ्लाइंकेस दी और फिर वो वहां से चले गए रहुल की इस इशारे को बाजबास सांसदों ने वबादित बताया है